हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल iStudy में। आज मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं जो कि संबंधित है DSSSB की नई वैकेंसीज आई हैं, एडवर्टीजमेंट नंबर तीन दो हज़ार इक्कीस। इससे पहले जो है एडवर्टाइजमेंट नंबर दो दो हज़ार इक्कीस की भी वैकेंसी आ चुकी हैं और उनकी जो एप्लीकेशन प्रोसेस है वो चल रही है। जो DSSSB online site है वो काफ़ी बिजी है। आप फिर भी अपना जो है जल्दी से जल्दी अपना जो टीचिंग पोस्ट या अदर पोस्ट के लिए जिसके लिए भी आप एलिजिबल हैं आप भर सकते हैं। तो आज की जो न्यूज़ है ये है कि एडवर्टीज़मेंट नंबर तीन बटे इक्कीस सत्ताईस पाँच दो हज़ार इक्कीस को इश्यू हुई हैं और इनका जो लिंक है एक्टिवेट हो जाएगा चार जून 2021 को और आप तीन जुलाई 2021 तक फॉर्म भर सकते हैं। तो बहुत वैकेंसीज़ आई हैं, काफ़ी बल्क में वैकेंसीज़ आई हैं। कहें तो प्रीवियस ईयर्स में इतनी वैकेंसीज़ नहीं आई थी। आप देख सकते हैं कि Bengali TGT Bengali female, TGT English male, TGT English female, TGT Urdu male, TGT Urdu female, TGT Sanskrit male, TGT Sanskrit female और टीजीटी ग्रेजुएशन जो टीजीटी पंजाबी मेल और पंजाबी में ही फीमेल। तो देख सकते हैं कि वैकेंसीज जो हैं कैटेगरी वाइज दी गई हैं, EWS, OBC, SC, ST और टोटल पोस्ट आपके जो है सामने लिखी गई हैं। तो देख सकते हैं कि काफ़ी वैकेंसीज आई हैं, टोटल एक हज़ार उनतीस हैं। कैटेगरी वाइज बाइफर्केशन आप खुद देख सकते हैं। केवल बंगाली में ही जो बंगाली सब्जेक्ट है उसमें एक वैकेंसी आई है, बाकी में आप देखेंगे तो 961 फीमेल की आई हैं। उर्दू की जो है मेल में 346 आई हैं, 571 आपको उर्दू फीमेल में, एट डबल सिक्स आठ सौ छियासठ मेल संस्कृत, ग्यारह सौ उनसठ काफ़ी संस्कृत फीमेल की आई हैं TGT SANSKRIT फीमेल की, तीन सौ बयासी आपको मिलेंगी पंजाबी में मेल में और चार सौ वन में आपको मिलेंगी पंजाबी फीमेल में। तो एज़ कंपैरिजन प्रीवियस ईयर्स से इस बार जो लैंग्वेज में वैकेंसीज आई हैं वो काफ़ी आई हैं। और सभी व्यूअर्स को मैं बता दूं कि जो एडवर्टीज़मेंट नंबर दो बटे इक्कीस है, दो दो हज़ार इक्कीस, उसकी जो ऑनलाइन प्रोसेस है वो चालू है। आप अपने जो है फॉर्म भर सकते हैं। वो एडवर्टीज़मेंट नंबर इससे पहले आया था।
इसके अलावा जो वैकेंसीज़ हैं उनका जो क्वालिफिकेशन है वो सबकी आपको स्पेसिफिक पढ़नी है ध्यान से। और उसके अलावा जो इनमें एज है, एज 32 है जनरल कैटेगरी के लिए, और कैटेगरी वाइज इसमें छूट भी दी गई है। कॉन्ट्रैक्चुअल जो टीचर हैं या गेस्ट टीचर हैं जिन्होंने दिल्ली डिपार्टमेंट के साथ वर्क किया है उनको वन टाइम रिलैक्सेशन दी गई, दी गई है। आप यहाँ देख सकते हैं बिलो 32 ईयर्स, 32 साल से कम उम्र होनी चाहिए। ये एज लिमिट जनरल कैटेगरी के लिए है। और आप देख सकते हैं कि कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉई हैं जो, उन्हें 5 साल की मैक्सिमम छूट दी गई है, वन टाइम एज रिलैक्सेशन केवल एक बार के लिए। तो जिन्होंने पहले वन टाइम रिलैक्सेशन एज का ले लिया है कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉय होते हुए, तो उनको ये छूट नहीं मिलेगी। 120 दिन उन्होंने एक पर्टिकुलर एकेडमिक ईयर में काम किया हो, मतलब अगर आपने 120 दिन एक किसी सेशन में काम किया है एज टीचिंग पोस्ट पर, तो आपको एक साल की छूट मिलेगी। इसी को अगर हम कहें कि फिर आपने अगर नेक्स्ट सेशन में 120 दिन मिनिमम एक एकेडमिक ईयर में काम किया है तो एक साल की आपको फिर छूट मिलेगी। इस तरह से मैक्सिमम आपको 5 साल की छूट दी गई है और ये टर्म एंड कंडीशन इस सर्कुलर में मेंशन है। आप यहाँ जो है सभी वैकेंसीज़ के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन देख सकते हैं और आपको ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक में आपको इसका पीडीएफ, इस नोटिफिकेशन की पीडीएफ आपको मिल जाएगी। आप वहाँ से डाउनलोड करके भी इसको अच्छे से पढ़ सकते हैं। तो देखिए अलग-अलग पोस्ट के लिए क्वालिफिकेशन यहाँ पर दी हुई है। जनरली वैसे आपको पता होना होगा क्योंकि आप एक्टिव मेंबर्स हैं सभी जो टीचिंग पोस्ट के लिए, और फिर भी जिनको नहीं पता होता तो वो टीजीटी का जो ये नोटिफिकेशन आया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से पीडीएफ डाउनलोड करके इसको देख सकते हैं। ठीक है, बहुत ही अच्छी एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपके लिए आई है और आपको याद रखना है कि आपका जो सी टेट है वो आप क्वालिफाई होने चाहिए, अदरवाइज़ आप इसके लिए एलिजिबल नहीं हैं। केवल टीचिंग पोस्ट का ही इसमें जिक्र किया गया है टीजीटी की, जो कि लैंग्वेज से रिलेटेड हैं। ठीक है, और इनका जो एग्ज़ाम है वो DSSSB कंडक्ट कराएगी, ऑनलाइन या ऑफलाइन वो बाद में आपको बता दिया जाएगा। पर फिर भी आपका अभी जो है कि आपको अपनी तैयारी अभी से ही शुरू कर देनी है। वैकेंसीज आप देख ही सकते हैं अपने सामने। सभी व्यूअर्स से मेरा रिक्वेस्ट है कि आप टीजीटी का जो पेपर वन है वो सभी में कॉमन आता है, तो पेपर वन का जो वीडियो है वो आपको मेरी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। पेपर टू स्पेशली मैंने सोशल साइंस एसएसटी है, जो सोशल साइंस है, सोशल स्टडीज़ है, उसका सॉल्यूशन करके अपलोड किया हुआ है, आप वो भी देख सकते हैं।
उम्मीद करता हूं कि आप जितने भी व्यूअर्स हैं या जो भी इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, जो काबिल है और जो डिज़र्व करता है, इन पोस्ट पर ज़रूर सिलेक्ट होगा। मेरी आप सभी को शुभकामनाएं हैं। Thanks for watching.